आजकू येस बाजय पुखु र जलेश्वर मंदिर उद्गाटन तथा बाजय पुखु र जलेश्वर मंदिर पुन निर्मान पुस्तक बिमोचन कारिक्रम का प्रमुक अतिथी श्रद्य नारनमान बिजुग छेजुु। बिशिष्ट अतिथी पाक्तपुर नगर पालिका का नगर प्रमुक श्री सुनिल प्रजापतिजु। मंच मा आशिन विशिष्ट अतिति जियो हरू र उपस्तित सबई अतिति जियो हरू र यो सामाजिक संजाल मारफ़त यो कारेक्रम हिरिरानू हुने सबई में र पत्रकार्मित्रहर में मेरो हिर्देदेखी हार्दिक अभिवादन छा आज गनतांत्रिक संशार का प्रथम गननायक महादेव उत्पत्ति भायको दिन, सिद्ध भायको दिन र आज कई यो अभिश्मर्ने पावन दिन में भाजापुख को माजमा शुरीलो म्रिन्मय मंदिर को गर्वस्थान में उनहीं गननायक महादेव जल को मद्दे भागमा विराजमान भायरा जलेश्षर नामले प्रशिद्ध भाई आज को दिन बाटा अउपचारिक रुपमा विदिवात रुपमा शारा संशारले अवा मन्ने पुजे उनहाएको अभिश्मर्ने दिन शीवा उनी एक एस्ता देवता हुन जो जल शित अभिन्न छा जल का इश्षर जलेश्षर चाहे नेपाल प्रशिद्ध महो तरिको जल मा विराजमान महादेव हुन हामरो चरखंडी को खोला को मद्दे भागमा प्रकृति उत्पन्न जलेश्षर किन नहुन नेपाल का कुना काप्चा मा जल मा विराजमान महादे भारू लगायत हामरो बाजय पुख को जल को मा जमा बसना आयका जलेश्षर यहामी ले मन लागे रहे देखो नाम पनी होई नहुन हामरो अध्यन अनुसन्दान को क्रम मा वाँ बित्न वाय रत्न राज स्वर मा काठंडो को रानी पोखरी का सिवलिंग हामी ले अध्यन टोली पनी हैर नगय का थियों अध्यन अनुसन्दान को क्रम मा उनी पनी जले स्वर नहीं हन बालगोपाले स्वर और नाम पच्छे को कुरा हो यो कुरा यो सास्त्रिय नाम संगई ओजहल मा परनगायो लोपन मुक होनगायो हामरो अहिले पक्तपुर नगर पाली काले पुन जरनदार पुन निर्मान गर्न बनना अगाडी यहाँ पनी पोखरी थियो रहा यहाँ पनी मद्दे भाग मां मंदिर थियो रहा बन्ने कुरा पत्योंने मुश्किल थियो कि रानी पोखरी को इतियास कांतिपूर को रामरो बाजय पोख को इतियास पनी जन्ड़ाई उस्ताई छा काठन रोको रानी पोखरीलाई हेर ने पुरान अईना हामरो यो बाज़ा पुखो हो तमाय अरलाई यदि विश्वास चाहिने वने अईले बर्खर पनी यो पुस्तक यो पुस्तक मेरा हाथ मा परे हो यसको प्रिष्ठ भाग मा है बाजापुखो को मद्यभायग मा जुन सिखर सैलीको पष्ची मा विमुक यो उटामात्र मंड बायको यो मंदिर हेरिषगे बची मवा जल्यासद भाए यो काठन रोकोरी रानी पोखरी होoping भाग्टपुर को बाजापोखरी हो पन्नाई पर न भनी नहुने कुरा किये छबने मेरे कुरा ध्यान्षित सुनी दिने अला कथा इतिहास होई नव इतिहास मां कथा लाई पनी शुरुत गुरुप मां लिना सकें छा कथा में केही सत्यता को अंग्षच हो भने तेसली अरु श्रोत हर लाई पनी समर्थन गर्च मूल श्रोत लाई समर्थन गर्च भने त्यो पनी प्रमान हो मन नागे को कथा कपल कल्बित कथा हरू इत्यास होईन यू पुस्तक में ले सर रहे रहे येस मैं केही स्रोत हरू खुलाई ये को छा लेखा कारले तरा मुझे मा चांचो प्रामानिक स्रोत हरू खुलाई ये को छाईन कथा का कुरार देरे आये को छा अगी ब्यानसम्मा पनी फेस्बुक यहरे को थी सामाजिक संजाल मां सब पईले हामरो भाजापोहु लाई मद्य नजारमा पारे रह यो भाजापोहु जितामित्र मल्ल 18 सतापदी का भक्तपुर का प्रसिद्ध राजा जितामित्र मल्ल मरे पछे उनकी रानी लाई उनका काजी 14 मंत्रिज्यवनों भाजो कसले आपनो बनाए और उन्हें को स्मृति में उनलाए खुशी तुल्यावनों यो भाजापोहु बनाए यो कुरा आयको छे हामरों अध्यन अनुसंदान में त्यो कुरा आयको छाई नहीं सत्य कुरा और कई थियो बाजापोहु को अध्यन अनुसंदान गर्दे गई सके पछे इर त्यू भन्न अगाडी हामिले पनी स्वचे का थियों 18 सतापदी में जितामित्र मल्ल मरे पछे सक्ति साली भाय का भाजो कसले यो पोहरी बनाई दे होलान कायष्ठ कायष्ठ को नाम आयको छे तर बाजापुख को उत्खनन को क्रम में बारों सतापदी का इस्वी को बारों सतापदी बिक्रम को तेरों सतापदी को पूर्भार्दती रखा तेती बेला जुन मेला भक्तपूर लाई अनेक संपदा हरले उत्च तांत्रिक देवी देवता हरले आशादित गर आयर भक्तपूर लाई राधानी नगर को रूप दिने योटा प्रभाः चली रएको थियो ततकालिन युवराज इंद्रदेव जसले हामरों संगे को सिद्ध पोहरी बनायको देखिना आयको छा गोपाल राज बंग्षा बली येसकुरा को उदारन हो अन्ने प्रमानले पनी त्य देखिना आयको छा त्यसकाई कांची बहिनी बनाऊं आमरों बाजा पोखो सिद्ध पोखरी बने को कही कालमा वा हारा हरी में 40-50 बर्ष यताउती परला त्यही हारा हरी में इस्वी को बारों सताब दितिर यो पोखरी बने को थियो बनने कुरा यहां प्राप्त पुरातातिक अबस्ये शरुबाट पत्ता लागना आयो औनी हमेले आजपास का संपधाहर पनी हेरियों आजपास का संपधाहर में खास गरिकना आजपा कायस्थ अरुका पुर्वज सिधाई बनने हो बने यो पोखरी को ठ्यककाई पुर्वपट्टी वहारु को अले छकी छैने गईशे के बनने सुन्चुमा बार्वाचो कसा चाचु कसा अर्था कायस्थ अर्मा पनी आठ थरीका कायस्थ अथबा कसा कसाले कायस्थ बनने स्मरन होंचा ती मध्यपनी बार्वाचो का कसा कायस्थ सक्तिसाली थे रह यक्त वहार के बास्थास्थान बायो अनि अर्को कुरा बारों तेरों सताब्दी देखी का पुरा तात्तिक संपदाहरू यो भेकमा प्राप्त चा नजी कैको यो इनागा गनेश आमरों यो इनागा गनेश को पुर्वपट्टि को खोपा मां सर्शतिक मुर्ति छा प्रतिमा लच्छन को द्रिष्टी ले बारों तेरों सताब्दी को देखी नाओ छा कायस्थार का इस्थे देविने हुन लेखन कला रह यो संशार मां सब्बन्ना पहिला यो बन्ने तापनि ुशले राइको छा त्या शत्तल पनि छन कायस्था रलेने राखे का सत्तल अरrain छन त्यां सत पाठी छा आणि ड़से बन्ने लागे को सत्तल कायस्था रक हुन अरों पनि शंपदार कायस्था रका थिये त्यहस्ते गरेकन यो भक्तपुर क्यांपस को दच्छिन पूर्वतिरा केही प्राचिन डुंग्यधारा आरू छन। यक्षे को मुर्ति छो चौदों सताब्दी भन्ना अगाडी डुंगे दारा हर्म है बागीरात को मुर्ती संखभ होकी रहे को बागीरात को मुर्ती पची राहने चलनो त्यों भन्ना अगाडी देखी नहीं इस्वी को दोसरों तेसरों सताब्दी वा बनों पांचों चांगुनारन मात यत्र तत्र देखना सक्षाँ आमेरों, त्यो बगीरत को त्यो यक्षे को बार बाहक यक्षे को मुर्ती त्यहां छा, त्यसको प्रतिमाल अचेन 12-13 स्ताब्दी को छा, यो बाजा पुखरी को सम्बंध ती दारार शित पनी छान, बाजा पुखु में पान बड़ाई गईशिके पाची त्यो बड़ी भेक पानी तिने दारार बाट चाहिं निश्रीत हुंचन यो पुखरी बने पाची येसको आस पास में जल प्रभाहित गर्नक लागी बने का दारार शित हुँ बाजा पुखु में उन साथ अगी जिर्णोदार को कुरापनी आयो त्यो भन्दा अगाड़ी यह यो प्रदर्शनी पनी गरेग थे मुझा नहीं थी मला अईली बनी सम्झना सा अनि आमरो बक्तपर क्यांपस का एक जना सहरा छे वाव समिति का संस्थापक मध्य कई भनो सर्वक्य प्राध्यापक डाक्र सर्वक्य भक्त मल्ला अनि सत्यमों जोसी नारनमांदाई ही हुनूंच अमेर त्यां बशे रा छलफल गर्दा खेरी यो पोखरी मा जुन अइत्यासिक पुरातातिक रा मध्य भाग मामें डंफु पुर्वज अर्मा बनते हैं आसपास का स्थानी अर्मा यहां कही खन्य बितिकाई मंदिर का मंदिर न भनो कुने योड़ा बास्तु का अपसे सर्व फेला परे अपसी यहां नत्रवने ओटल बनोने कुरा थियो बब्ब्बे ओटल बनोने कुरा थियो संग्योग ले ती पत्ता नलागे को भय देखी और संपधा हरलाई जिर्नदार पुन निर्मान गर्ने योटाजन प्रभाहा पक्तपुर नगर पालिकाले जनप्रते निदिको सासनले नगरे को भय देखी साइद वटले बनते होला अईले कुरू भईशक्ते होला यह ठाउं तेस बशी यहां वटल बनो ने ती कुरा हरू हराए और पुरात तत्त बिभाग ले तेती बेला यह उटा एक्स्पलोरेशन अनवेशन गरे को थियो पुरात तत्त बिभाग अनवेशन भाठ यहां 12 तेरों सताब्दिका इट्रा हरू रहेको रती इट्रा हरू दोलखा तिरपुर सुन्दरी केई ठाउं को नाम अर्मली बेर्शें त्याहां प्राप्त इंटार सित दुरुस्त मेल खांचा बारों तेरों सताब्दे का इंटारू अब धेरे लाम कुरार नगरों यो गाम मा मुख्य कुरा दा बनन बागी ने छा यो पोखरी बारों सताब्दे इस्वी को बारों सताब्दे तिरव बने को थियो बनने कुरा पुरा तात्विक अन्वेशन बाटे देखिना आयो एका देश में योटा राचेस थियो तियो राचेसले यो पोखरी एक रात में बनाई दिने बचन देगो थियो भाले नबास दई पोखरी बनाई दिने बचन देगो थियो तर उनले पोखरी बनानों सकेना अधुरो नहीं बायो बिच्चामा डंफु जास्ते रहो अधुर्व रहो बन्ने कथा यो गर का वहार बिदी सक्णु भाई सगेको छा काकारबाट में ले शुने को थी 10 मैं क्या ही ऐतिया शिक्ष्थ त्यता रह सज़ता यलिए अनुबूद भाई रहो चा अमी तीहां दंफ में खेल थेओं यो भुद्ले बनाए को वनेर बंथेओं। आमी डंफ डंफु बनेर बंथेओं। तीओ डंफु में यह ती शुरीलो मन्दिर को जग भने कुरियाता हमेररे शोट्दै सचका थेँ नौगर पालिकाली हमेर च्वशादसी समितिको तोली अनि, राम गोविंदा सर्पनी उनून थियो, त्याहां मलाय योटा आस्के थियो बने, कताई सिलालेक बेटिन चाकी, अज्जय खनो, अज्जय खनो, पानी फुल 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 आयरेको थियो, आमेर लिए खंद ही जानदा खेरी, यो मंदिर को गर्व मां सासपवा यह जाने आस्के क्या भुट सानदा रहादा, रहेम जाओतनात्य ऊनलादी फुलियो, नग्जय मांसा को, यो मंदिर छोजय खनो, यो मंदिर बनोऊ चेरा कंश का क Weo सटखने embaixo, क्यों फुल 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 पुल फुलियो बनोए यो अजारवर पुराला जान ख़ानी तेसको जग खंड में जुन काटको सत्तर हरू थी तियो अलेली पानी ले चिपलो चिपलो मात्र भैगो थियो हमेर ले कोट्यार हेर्दा खेरी जस्ता को तस्ताई थियो डकर्मी हर ले अईले पनी बननू उन्छा अगरा यवटा एस्तो काठो तो हजार बर्ष लढा हजार बर्ष पड़ा तैपनी जस्ता को तस्ताई डकर्मी हर उन्छा संपदा डल्चा तार शीप मर्द रहेना चाँ हजार बर्ष अगई डली शक्यखको यो मंधिर अलिपनी चन्चल संपदा बनाओ बनाओ बन्रे ठ्याले चंचल हाथ अरले, शिल्प भयका हाथ अरले, फेरी उठाया निता। संपदा दले पनी, सीप मरेन बने इसता संपदार ता मोलिक स्वरुप में उठद रहे जा। माले त्यरे कुरा गरे, मूल बिशेतिर लागाउं, माले बारों सताब्दी, बारों सताब्दी भने रहे बने, सामाजिक संजाल मां, भाजा पुखो को बारे मां, कलम चलाउने, लेखा कर ले पनी, पुरानो शुरोत लाइट खुलाया रहे, महार ले के बन चा बने, अगिने आश्मित्र मल्ल मरे पचे, बाजू कशा, बागिरां पुर्धा नांकोको को नाम पने आउंँ छा, तिया हली किति अलमल कुराहरू राखे को छा, कर बाजू कशा ते बने खुलाये को छाई नंग, तर ब्यक्ति को नाम ले बंदा पनी उसको थार ले बंग्ष को पहिचान होंच नाम भागिराम होश बर्मन होश देव होश जिस्चुके होश तरह उसको पछी आउने जुन गवटा थार छा कौसा कौसा ले अईले का कायश्ठ हर को बंग्ष जलाई जली समझाँच योग कृति अईले का कायश्ठ हर काई पुर्भज हर को करीति हो कायश्ठ हर के कृति हो तरह 300 बनेर अईले योग कृति कायश्ठ हर को मात रहे न संसार का सारा मानव जात्य को साजा संपदा पाजू कसले जितामित्र मलन मरे पछी राणी को उनलाई आपनो बनायको राणी को समझानामा यह पोहरी बनाय दिये, मंदिर बनाय दिये, मानौ एक छिनको लागे आँखा चिमलेर मानौ यह कुरालाई आमरों पुरा तातिक कुराहर लापनी एक चोड़ी बिर्शी दियू तरह अई ते आशीक श्रोत प्रमानर ले की बन चाता जुन बेला भुपतिंद्र मल्ल नेपाल समझा आठ से स्वर मा राजा बाए तो बेला मा जितामित्र मल्ल जिवित नही थी बाबु ले खुशी खुशी छोरा लाई नेपाल समझा आठ से स्वर मा राजा बनाई दिये का थी रानी मर ने कुराह कहां मा अटा आया और को कुराह भुपतिंद्र मल्ले ले आठ से स्वर में राज साशन करे त्यू भन्दा अगाड़ी नेपाल समाथ आठ से एक में ठूलो भुकम भगायो यो मंदिर ले यो पुखरी ले प्राकृतिक मार हर को साथ साथ है मानविय मार पनी पटक पटक जल्दै आयो भुपतिंद्र मल्ललाय मारना बीहेवर जंगल मा पठाई दिये तेस पचीवाट आये रहा पची भुपतिंद्र मलल्लाय बाजु कसको भीच मा लड़ाई भयो सुकल को ढ़का राख दिये त्या युद्धा भयो बाजु कसलाय मारे तेसे लिए अईले को शुकुद्वाखा, शुकुल्डोका नाम रहयो, भाजु कोसको टाउको काटियो, उनला हमरो चोंगा गनेश मा लगे रहा, त्यों काटिको टाउको मा शारा संसारले मूतिये, चोंगा गनेश नाम रहयो, इस शपपई कपोल कल्पित कुराहर हुन। जितामित्र मल्लकु मृत्यू नेपाल संबत 829 मा भायको थियो, भुपतिंद्र मल्ला आफईले आपनो पिता को लास्मा अगनी स्थापन, जितामित्र मल्ला 829 अभाग जुर, अनि भुपतिंद्र मल्ला ले अगनी दिये, बन्ने कुराह आयको छा, अनि भुपतिंद्र मल्ला ले विवर जंगल मा मारन पठायको इस सपपई कुराहर मन गड़नते हुन। ठीक्स, यही कुराहला ले फेरी एक चोटी आमेर ले मानो। यह आमेर को अध्यन अनुसंद्रान को क्रम मा त्यो भन्ना अगाडी देराई भाजो का सहरो आये। तीक्कुराहर आपनो ठाम मा चादई छा। अनि यह अध्यन को क्रम मा यवटा छुट्यों। मेरो अध्यले आयको नया पुस्तक। मेरो मेरो पुस्तक को प्रचार-प्रचार गरना खजे गए न। अन्य था नली दिन अला यह दि भाई मामा पं। भाजा पुखको प्रचिंता नाम को लाम उल्यख छा। तेसमा पनी त्योकुरा उल्यख गरन पाएं। अगी अरुना भईनी ले प्रताप मलनार ले आक्रमन गरेको कुरा ल्याउनो बायो। त्योकुरा सही हो। नेपाल संबत साथ से त्रियाशी में बनेपा गवय का बनी कापूर मा गवय का दैभग्य देभारो। उनको असली नाम खुले न जस्ताई बाजु कसा। नेपाल संबत साथ से त्रियाशी में बक्तपूर का ततकालीन बक्तपूर का दैभग्य देभारो ले यवटा ग्रन्थ रचना गरे। त्यों ग्रन्थ को नाम कुपजी का विशेक पद्धति ग्रन्थ हो। कुपजी का विशेक पद्धति ग्रन्थ जुन बेला दैभग्य देभारो ले कुपजी का विशेक पद्धति ग्रन्थ लेग दई थे। त्यों बेला प्रताप मल्लार ले योठ होमा आक्रमन गारीको रहे चे। उनी त्यसका प्रत्यच्छे दर्शी रहे चन। उनले यसको पुष्पी का बाके मा क्ये लेक्षन मने। मा पड़ेर सुनाँ। संबत 1783 त्यों बेला को नेपाल भास आईयो। संबत 1783 जेश्ट शुक्ल अस्टम्याम तिथव। श्री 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 चंडेश्वरी अधिस्थाने। श्री बानिकापुरी बास्तव्व्य। फटकर गाईमा। चोचक काया दैबग्य खपया देव भारन चोश्य बिया। थो बेला सा खप याकात तयाव। खप जुक्क लेनका महादुख विश्य तय। थो बेला सा शुन्ना सा अबरामर संगा। थो बेला सा पाजुया पुखुली सा दल चोगाव। पुखुली सेनका देवल सचुग देवल लुह अतं कायाव। शेनकव थो बेला सा याया राजा परताप मल्ला। याया निवास मल्ला या ललेटपुर। खप या जगत प्रकास मल्ला। जगत जोतीर मल्ला या पुखुली सा गरपसी दिंगाव। वाशिक मोरकायाव मशिरया लुपारेर गजुर कोयाव याया लाशकुलस लाशकुलस हुनु पर से यो लाशकुलस तय यान मा थोरे समय मात्र लिन छो यो प्रमान ले जिता मित्र मल्लहर को समय बंदा पनी धरे अगाडी प्रताप मल्लहर कोई समय मा यो पोखरी थयो भन्ने कुराक। दस्वी प्रमान यो भाई नच Parce साथसे त्रियासी मा प्रताप मल्लह शिर्निवास मल्लह को समय तो फोझले मा काली पीच समरा आइपुगे उनेरू प्रमान तहां उनेर ले रहे को शिलालेक प्रमान छा पक्तपूर गड रूप मा थियो जितना नसके पची मा काली पीट आमरो यो ब्यास्ची काल्दा पुखु हुँदाई यो बाजा पुखु मा उनेरले सैनिक सिवीर काइम गरे प्रमान छाई हा देवला सा दल थांगाव यो मंदिर मा आएरे उनेरले सैनिक सिवीर खड़ा गरे यहां सैनिक सिवीर खड़ा गरे पची यहां को देवलों मुर्ती कुदिये का प्रस्तर मुर्ती हरू सुन्दर इट्टा हरू लुटेरा अन्मान डोका दरबार सजावना लगे अब इस जुन कुरा आफलाई था चाई न था नवेको कुरा मा नवल्दार आमरोंच जे प्रमान चा प्रमान को आधारमा पल्लिया तेसकारण जितामित्र मल्लको समय का भाजु कसा ले यो पोखरी बना को हुई न उनी भन्दा अगाडि नहीं जे पाल समय साथ से त्रियाशी महीं यो पोखरी यहां अस्तित्तमा थियो र त्यू प्रमान को आधारमा त्यू भन्दा पनी देरे अगाडि नहीं यहां पोखरी थीयो बन्ने कुडाको तो प्रमान एसलित्यू अणि अनि प्रताफ मल्ला ले जुन यहां का संपधार लुटेर लगे बाजा पुखु को साथ साथ है जगजोतिर मल्ला ले बनाये को नू पुखु रानी पुखु त्यहां का बाशुकी नाग सुनको बाशुकी नाग, महादेव, सुनको छाना, नाघर इत्यादी लगेरा अनमान ढकाद दर्वार को नाग पोखरी उनले सजन लगे नाग पोहरी को कुर आगी आया गौतम बजर बजरा चारे ले अनमान डगात दर्बार मां यो कुरा सप्ष्ट रुप मां सब प्रमान वहाले लेखनु भाई को छा अब आ कुन समय का भाजु कसा भाजु कसा ले यो पोहरी बनाई देगो कुरा मां संकार है ना आमरों अध्यन ले भाजु कसा ले यो पोहरी बनाई देगो देखिनाय को छा भाजु कसा को काई स्थर को उल्लेख गर्दाई जानता खेरी अब समय छाई ना नतराली किती कुरागरन मिलते हो यत्ती बनाउ बारों सताब्दी मां पनी सायद यही को बाजु कसा बारबाचा कसा उच्चा भागमा बशे को भाजु को नाले बारबाचो चंगा गनेश सब पहले मूतियरा त्योठाउं को नाम चो भाजु को है ना उच्चा भागमा रहे को गने स्थान भयकोनाले चंगा पाखे भने को हो चोछे टोल को नाम मूतले भयको होई ना उच्चा भागमा भयकोनाले चोछे टोल भयको हो भासा भिज्यान को इसाबले पने तिक रहर मिल चल रहा तेती बारों सताब्दिका सक्ति साली कायस्ठ उनले यो पोखरी बनाई दिय का थी और कायश्ठर को उल्ले कर दें जान दा खेरी मसंग समय रहे ना छेमा पाऊंग हम रो अद दिन माँ छ र यस्विशे का लेखर पनी आवलान एत्ती मात्र भंद्यूं कायश्ठर को इतियास खुद्दई जान दा खेरी नेपाल को संदर्मा लिच्छ भी हरू पनी कायश्ठर नहीं थिये बर्मन हरू पनी कायश्ठर नहीं थिये बर्मा हरू मद्यकाल भंदा अगाड़ी नहीं उत्तर प्राचिन कालती रही लिच्छ भी कालती रही यहां कायश्ठर थिये चत्रबादर कायश्ठर हेमराज साक्ये वहारले ललितपूर को सुर्य ब्रह्म महाब्यार पांचों सताब्दीमा त्यहां अईले का कायश्ठर का पुर्वज कायश्ठर को उल्लेख भायको योड़ा प्राचिन ग्रंथ चा बहुत दविशेको ग्रंथ चा इए प्रमान आरले और अन्ते माम क्यों बंदेऊं भने योग पोखरी अईले भक्तपूर बाशे को एक ताको प्रतिक रहे को चा बिचार ले हामी जस्तो सुकई भायता पनी काम ले संपदा निर्मान मा जस्तो सुकई बिचार को भायता पनी संपदा जिर्णदार पुन निर्मान को क्रम मा सारा भक्तपूर बाशेर को मन योटई रहे चा यदी 1292 होता, पाक्तपुर का अन्य संपधाहर लगायत, यो पोखरी को जिर्नदार होने थे न, यो पोखरी को माजमा, यो शिखर सयली को सुंदर जलेश्वर महादेब पनी, मंदिर पनी बनने थे न, यह को स्रीर, सरपर्थम, पाक्तपुर नगरपाली का, अनी, तेस पछी, कुम मिलाउने, यहां का, मद्दुर हरो, महिला, दिदी बाईनी, काकी हरो, और मद्दुर हरो, भावनात्मक रूप मा, पाक्तपुर का सारा बासिंदार लाई, यो मंदिर निर्मान को श्रेय जान्छा, रा अन्ते मा, योटा कुरा बने रा गई हालूं, भावतिक संपदा डल्यों भाने, त्यो भावतिक संपदा सित जोडियेको, और भावतिक संपदा पनी स्वत मार्च, अनी, त्यो भावतिक संपदा को बारे मैं लिख्येको, यो ग्रंथ पनी ज्यान संपदाव, कल्पना घरों, अब फेरी हजार बर्ष पछी यो डल्यों, बने पनी, आमरा संतती हरले, आमरा बंग्षज हरले, संतती हरले, खोजी-खोजी कन यो ज्ञान संपदालाई आधार बनायरा, फेरी पनी इसता संपदारों पुन्ने निर्मान गरने चन, तेसकारन ज्ञान संपदा पनी चांचुने संपदात होई न, बहुतिक संपदा को आ